Okay, so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik and आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ तीन नए stocks के बारे में जो आप बाय कर सकते हो। उससे पहले हम एक बार पुराने वाले stocks को एक बार डिस्कस कर लेते हैं। मैं यहाँ पे एक बार आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो बाहर जो है थोड़ी चिड़िया की आवाज़ आ रही है तो थोड़ा सा उस पर ध्यान मत देना, हम यहाँ पे फोकस करते हैं थोड़ा। मैं एक मिनट लॉगिन कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, अच्छा, और मैंने विष्णु प्रकाश में भी अब थोड़ा सा और ज़्यादा मैंने बाय कर लिया है। अब मेरे पास यहाँ पे कोई मार्जिन नहीं है, तो मैंने 15 लैक्स और यहाँ पे इसमें डाले थे, तो टोटल 35 लैक्स का अब यहाँ पे अराउंड 35 लैक्स का हमने यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिया है। ठीक है, तो अभी टोटल प्रॉफिट जो है अभी 2,18,000 का यहाँ पे दिखा रहा है। जब वापस 163 पे आया था तो मैंने 10,000 क्वांटिटी और एक्स्ट्रा इसमें ऐड कर ली थी। एंड टोटल हमारी जो मेन अकाउंट था उसमें भी 10,000 क्वांटिटी है अराउंड 148 की। तो टोटल अभी हमारे पास अराउंड 31,000 क्वांटिटी विष्णु प्रकाश की हो चुकी है। तो हम सोच रहे हैं 185 के ऊपर थोड़ा अब ट्राई करेंगे इसको बुक करने का। 185 के आसपास जब आएगा तो थोड़ा अच्छा हमें इसके अंदर प्रॉफिट दिखेगा। चार छः अराउंड आठ नौ लाख का इसमें प्रॉफिट रहेगा। अब मैं 10 लाख के पीछे नहीं भाग रहा हूँ, क्योंकि पहले एक 10 लाख जो था थोड़ा पब्लिकली दिखाने वाली जो चीज़ हो जाती है, बट उसके चक्कर में मैं दो बार ही 7 लाख का प्रॉफिट मिस कर चुका हूँ। तो इस बार देखते हैं कि किस तरीके से अगर मन करेगा, मतलब उस टाइम देखेंगे जब ये आता है वन नाइन्टीज़ के लेवल पे या 185, 186 के अराउंड देखता हूँ मैं, कुछ पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर लूँगा या फिर कुछ होल्ड रखूँगा। बाकी अगर आपने भी लिया हुआ है तो अभी होल्ड कर सकते हो, राइट। तो अभी हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था, एक तो चंबल फर्टिलाइज़र था, इसने तो कोई breakout दिया नहीं था, तो दैट मीन्स कि इसके अंदर अभी हमारी कोई बाइंग बनी नहीं है। अब शायद लोड होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। तो बजाज स्टील एक बार देख लेते हैं। बजाज स्टील मैंने आपको बोला था वो अभी बाइंग लेवल के आसपास ही है, 1085 के आसपास हमने बाइंग करी थी, वहीं पे ही है ये। 1120 तक ये जाके अभी आया था। ओवेबल फूड्स जो अगर आप देखोगे, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, चंबल फर्टिलाइज़र का भी खुला है, बजाज स्टील का मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यार देखो यहाँ पे ट्रेंड लाइन जा रही है बजाज उसमें चंबल फर्टिलाइज़र में, तो 292 के अबव ही इसके अंदर बाइंग बनती थी, लेकिन 292 का भी इसने ब्रेक ही नहीं करा और उसके बाद से नीचे वापस से कंसोलिडेट करके अगर ये वापस ब्रेक करेगा तो हम इसके ऊपर इस पर लेने का ट्राई करेंगे। ठीक है, अभी हम देख लेते हैं बजाज स्टील किस तरीके से अभी प्ले आउट हो रहा है। बजाज स्टील मैं एक बार पूरा ही टाइप कर देता हूँ, बजाज स्टील इंडस्ट्रीज़। ठीक है, इसके अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अभी ये breakout तो हुआ था, इसके बाद पर ये यहीं कहीं घूम रहा है। 1120 तक इसने हाई मारा था एंड हमारा जो एसएल था इसके अंदर 1020 के आसपास था। तो अभी भी टाइम है, देखते हैं किस तरीके से प्ले अराउंड होता है। नेक्स्ट हमारा था ओवेबल फूड्स जो हमने डिस्कस किया था। ये देखो अब इसके अंदर देखो मैंने पर्सनली तो इसके अंदर एंट्री ली ही नहीं है, क्योंकि एंट्री का कुछ पॉइंट बना ही नहीं। हमने सोचा था इसके ऊपर यहाँ पे बाई करेंगे, लेकिन ये गैप अप भी खुल गया। उसके बाद जब ये नीचे आया, मैंने कहा था कि नीचे आके जब ये ऐसे हाई ब्रेक करेगा तब हम इसको बाई करेंगे, लेकिन ये कंटिन्यूसली नीचे ही चला गया without breaking the previous day high. And उसके बाद जब ये नीचे से निकला तो पूरा का पूरा भी ऊपर ही चला गया, तो गैप अप की फॉर्म में गया, तो इसके अंदर एंट्री मिल ही नहीं पाई मुझे भी।
तो अब देखते हैं कि मतलब ये वाला तो स्टॉक अब हम जाने ही देंगे, इसके ऊपर बस पीछे भागने का कोई फ़ायदा है नहीं। एंड लास्ट था बड़ौदा रयॉन, तो इसके अंदर भी शायद एंट्री ही नहीं मिली, वो नीचे की तरफ ही ब्रेक डाउन कर गया था। यस, यहाँ पे आप देखोगे कि हमने ये सोचा था 185 के अराउंड इसके ऊपर बाय करेंगे, लेकिन ये नीचे ही अभी बैठा हुआ है। लेकिन हो सकता है कि अब वापस से अभी 180 के ऊपर जब ये ब्रेक करने का ट्राई करे तो हमें एक एंट्री मिल जाए, तो इसको आप नज़र में रख सकते हो। लेकिन आज हम थोड़े नए तीन नए स्टॉक अब डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला स्टॉक आ जाता है ट्राइडेंट। तो ट्राइडेंट आप देखोगे, मैं वीकली चार्ट यहाँ पे लगा लेता हूँ पहले, क्योंकि हम वीकली Breakout Stocks के बारे में बात कर रहे हैं। अब मैं stocks को देखो फंडामेंटल बार बार दिखाने का वीडियो लंबी हो जाती है, तो मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ कि आप यहाँ पे देखोगे पहले इसने काफ़ी अच्छा बुल रन के इसमें फेज़ में गया था, उसके बाद अभी कंसोलिडेशन फेज़ में है, राइट। यहाँ से इसने डब्लू पैटर्न बना के एक ट्रेंड लाइन Breakout करी थी, तो दैट मीन्स कि अब ये Breakout लेवल पे आ गया है। तो Breakout करा, अब रिटेस्ट करके हो सकता है ये नए हाई की तरफ, यहाँ पे स्विंग हाई की तरफ जाए, तो राइट। तो इस तरीके से हमें देखने को मिल रहा है कि ये काफ़ी अच्छे प्लेस पे है अभी बाइंग के लिए। इसको मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा तो यहाँ पे थोड़ा और क्लैरिटी के साथ आपको यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न वाली फॉर्मेशन हुई थी, कप एंड हैंडल का Breakout हुआ, उसके बाद नीचे रिटेस्ट के लिए आया एंड अब यहाँ से ऊपर की तरफ ही जा सकता है, राइट। तो काफ़ी अच्छे लेवल पे एंड स्टॉप लॉस भी काफ़ी छोटा है हमारे लिए, दैट मीन्स कि एक अच्छे बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बन सकती है। तो इसके लेवल्स मैं आपको बता देता हूँ कि 38.7 और 36.55। तो 38.7 अगर हम आप मान लेंगे तो 39 पे आपको बाय करना है। जैसे आपको 39 दिखे मंडे के दिन में, गैप अप ना खुले, अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद निकलता है तो 39 पे आप इसको बाय कर सकते हो। एंड इसका जो एसएल रहेगा वो रहेगा 36 का, तो सिर्फ तीन रुपये का एसएल है। एंड पाने के लिए हम इसके ऊपर ही ट्राई करेंगे वन इस टू टू का मिनिमम कि एटलीस्ट फोर्टी फोर के ऊपर ये निकले, तो एटलीस्ट ये वन इस टू थ्री के आसपास की ट्रेड हो जाएगी आने वाले टाइम में, अगर ये फिफ्टी तक Breakout कर जाता है तो, राइट। तो काफ़ी अच्छे प्लेस पे आप इसको देख सकते हो, एक छोटा सा एसएल के साथ इतना अच्छा स्टॉक है एंड काफ़ी अच्छे से कंसोलिडेशन भी इसने करी है। तो सेकंड स्टॉक पे हम आ जाते हैं एवनमोर कैपिटल। एवनमोर कैपिटल अगर आप देखोगे कि थोड़ा एक रीसेंट स्टॉक है, लेकिन इसके अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि पहले आ, नया लिया लिस्ट हुआ, उसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न बना के इसने यहाँ पे Breakout करा, राइट। तो यहाँ पे Breakout के बाद अभी वापस से अभी अपने सपोर्ट लेवल के आसपास आ गया है एंड एक इनसाइड कैंडल विद हैमर इसने यहाँ पे बनाई है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि एकदम से ऊपर जाएगा, अगर मान लीजिए गैप डाउन खुलता है तो हमारी यहाँ पे ट्रेड बनेगी भी नहीं। लेकिन हम क्या वेट कर रहे हैं कि ये अपनी जो हैमर कैंडल अभी इसने बनाई है वीकली चार्ट पे, that is this candle, kind of hammer है, एग्जैक्ट हैमर नहीं है, लेकिन एक छोटी कैंडल है एंड एसएल इसमें हमें छोटा देखने को मिल सकता है। इन दोनों कैंडल्स का जो लो है लगभग लगभग सेम है, तो 69 का हम यहाँ पे एक एसएल डाल के अगर ये यहाँ पे 73 का लेवल ब्रेक करता है तो 73 से 69 के बीच में दैट इज़ चार रुपये का यहाँ पे हमारा एसएल रहेगा एंड मिनिमम वन इस टू टू का हम यहाँ पे टारगेट लेके चलेंगे। तो 80 तक का हम यहाँ पे टारगेट करेंगे मिनिमम, उसके बाद देखेंगे कि हमें ट्रेल करना है या किस तरीके से करना है, वो मैं आपको Telegram ग्रुप पे बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा मेरे को लग रहा है पैटर्न वाइज। वीकली चार्ट पे थोड़ा छोटा आपको चार्ट दिखेगा, हम डेली पे भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि डेली पे अगर आप यहाँ पे देखोगे, मैं थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पे क्या है कि इसने नीचे ब्रेकडाउन किया, लेकिन अब ये छोटी सी रेंज बना रहा है, तो हो सकता है कि ये इस रेंज का breakout करे ऊपर की तरफ, जब करेगा तब हम इसको बाय करेंगे, लेकिन नीचे की तरफ breakout करता है तो हमारा फिर एक सेकेंड, हाँ, तो अगर आप देखोगे कि नीचे की तरफ अगर ये breakout करता है तो हमारी एंट्री भी इसके अंदर ट्रिगर होगी नहीं, तो हम बस वेट कर रहे हैं कि कभी ऊपर की साइड breakout करे एंड फिर हम इसको बाय कर लेंगे। तो राइट, दो स्टॉक हमने डिस्कस करे हैं, Trident and Avonmore Capital, and last हमारा आ जाता है शीतल कूल प्रोडक्ट्स। तो शीतल कूल प्रोडक्ट्स के अंदर अगर आप देखोगे अभी तो इसका भी मैं वीकली चार्ट आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ऊपर से ही ये गिरता हुआ आ रहा है काफ़ी टाइम से। इसके बाद एक बार इसने ट्राई करा था लेकिन ये फेक breakout हो गया, लेकिन अब यहाँ पे वापस से ये कर्व फॉर्मेशन कर रहा है कि कप एंड हैंडल टाइप की चीज़ बना रहा है एंड हो सकता है कि ये नेक्स्ट स्विंग स्विंग हाई की तरफ ये रीच करने का ट्राई करे। एंड यहाँ पे एक असेंडिंग ट्रायंगल भी फॉर्म हो सकता है आने वाले टाइम में कि मान लीजिए ऊपर गया एंड यहाँ से फिर एक अच्छे लंबे टारगेट के लिए इसको होल्ड किया जा सकता है। तो इसको हम देख लेते हैं कि एंट्री वाइज ये किस तरफ से, अगर आप वीकली चार्ट पर ट्रेड करना चाह रहे हो तो थोड़ा सा एसएल इसके अंदर बड़ा रहेगा डेफिनेटली कि 400 का है एंड 445 पे आप इसको बाय करोगे, 445 पे बाय करोगे एंड बिलो 400 आपका इसका इसके अंदर एसएल रहेगा। थोड़ा चालीस रुपये का एसएल थोड़ा सा बड़ा हो जाता है वीकली के हिसाब से, लेकिन हम डेली में देख लेंगे कि अगर छोटा रहेगा, लेकिन आपके पास पाने के लिए भी फिर अच्छा अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे कि आप at least one is to one तो पहले मिनिमम मिल सकता है, क्योंकि आप देखोगे कि बुलिश मोमेंटम में कब काफ़ी बड़ी बड़ी कैंडल्स यहाँ पे बना देता है जो ग्रीनिंग बनती है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे बनी है फिर उसके बाद एक लंबा मोमेंटम करा एंड इसके बाद काफ़ी टाइम से ये थोड़ा sideways था, सेम जगह पे क्लोजिंग थी, तो दैट मीन्स एक मोमेंटम आना इसके अंदर अब ट्राई हो सकता है कि नेक्स्ट वीक ये कुछ अच्छा breakout यहाँ पे दिखा दे हमें। तो एक बार मैं वन डेली चार्ट पे भी आपको दिखाता हूँ। तो डेली चार्ट के हिसाब से अगर आप देखोगे तो सिर्फ एक कैंडल का एसएल यहाँ पे बनता है, जिससे कि आप एक रिस्क रिवॉर्ड अच्छा अचीव कर सकते हो अगर आप डेली पे ट्रेड लेते हो तो डेली के हिसाब से, वरना थोड़ा सेफ्टी फीचर के लिए आप 400 के नीचे एसएल मान के चल सकते हो। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी अच्छा इसके अंदर आ, मतलब एक राउंडिंग बॉटम टाइप की चीज़ बनने का यहाँ पे ट्राई कर रहा है इस तरीके से। एक ट्रेंड लाइन भी breakout होने की ट्राई करेगा 445 के ऊपर, ये एक अच्छा मोमेंटम में दे सकता है। मतलब कुछ कुछ charts आपको ऐसा दिखते हैं ना कि देखते ही लगता है कि हाँ यार ये एक बड़ा अच्छा breakout ज़रूर दे सकता है, इतना प्यारा चार्ट है। एंड सारे जो stocks मैंने आपको आज बताए हैं काफ़ी अच्छे हैं। मतलब फर्स्ट हमारा हो गया Trident Capital, then Avonmore Capital and then Sheetal Cool Products. तो टैस हम इस बार बाय करने वाले हैं। तो जो लोग गैस ऑयल वगैरह ट्रेड करते हैं उनको पता होगा कि TAS means trading at settlement, right. तो हम इस बार टैस बाय करने वाले हैं, Trident, Avonmore Capital and Sheetal Foams. जैसे ये लोग breakout करेंगे तब हम इसको बाय कर लेंगे।
राइट। एंड अगर आपने भी पुराने वाले stocks में प्रॉफिट किया है तो आप ज़रूर हमें कमेंट में बताइए कि आपके लिए ये यूज़फुल है कि नहीं सीरीज़, तो तभी हम फिर इस, इसको आगे कंटिन्यू करके रखेंगे, ठीक है। कि आप अगर आप इस stocks को बाय कर भी रहे हो तभी फिर फ़ायदा है, वरना फिर अगर आप भी बाय नहीं कर रहे हो तो फिर मैं बताऊंगा फिर उसका कुछ फ़ायदा नहीं रहेगा, राइट। तो that's all for today guys, and video अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो that's all for today guys.